हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। सभी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। शावे दिखाया जाता है जो मूवी के लिए चैन का वेट कर रहा होता है, पर चैन तो नहीं आती, पर मूवी स्टार्ट जरूर होने वाली होती है, इसीलिए वो चैन को कॉल करता है कि तुम कहाँ पर हो। तो वह कहने लगती है कि मैं शॉर्टकट लेकर आ रही हूँ, इसीलिए मैं थोड़ा लेट हो गई हूँ, पर जहाँ से मैं आ रही हूँ वो वाली बिल्डिंग अभी बन रही है, इसलिए समझ नहीं आ रहा कि मैं कहाँ से निकलूँ। ये बात सुनकर शावे कहता है कि मैं तुम्हें लेने के लिए आ जाऊँ। तो वह कहती है कि नहीं नहीं, वहीं पर मेरा वेट करो, मैं आ रही हूँ। इतने में शावे को चैन की चीख की आवाज आती है कॉल से, और वैसे पास से सिक्योरिटी वाले गुजरने लगते हैं कि जो कंस्ट्रक्शन वाला एरिया था वहाँ पर कोई गिर गया है, तो हमें वहाँ पर उसे निकालने के लिए जाना चाहिए। ये बात शावे भी सुन लेता और उसे थोड़ी परेशानी होने लगती है, इसीलिए वो चैन को कॉल करता है, पर चैन भी उसकी कॉल नहीं अटेंड करती, इसी वजह से वो भी उस तरफ भागता है। उसे लग रहा होता है कि वहाँ पर चैन होगी। काफी ज्यादा लोग इकट्ठे हुए होते हैं और वो लोग भी उसे अंदर की तरफ नहीं आने दे रहे होते, जबकि शावे उन्हें धक्के देने के बाद अंदर चला जाता है। तब उसे एक शूज नजर आता है, जिसे देखने के बाद उसे याद आता है कि एक दफा तो चैन के ये वाले शूज उसने भी साफ किए थे, इसीलिए वो जल्दी से उसके ऊपर आई हुई चीजों को साइड पे करने लगता है। पर जैसे साइड में करता तो पता लगता है कि ये तो एक डमी थी, जिसे देखने के बाद उसे इस बात का सुकून आ जाता है कि यहाँ पर चैन नहीं थी, जबकि पीछे से चैन उसे आवाज देती है कि शावे। ये देखते साथ ही शावे जल्दी से जाकर उसे हग कर लेता है। अब दोनों जब साथ में जा रहे होते एक दूसरे का हाथ पकड़कर, शावे कहने लगता है कि मुझे तो लगा था कि वो तुम होगी, इसलिए मैं तो तुम्हारे लिए परेशान हो गया था, मैं तुम्हें खो नहीं सकता, और ये तुम्हारी गलती है, तुम्हें वहाँ पर नहीं जाना चाहिए था जब तुम्हें पता है कि वहाँ पर इतना खतरा है। चैन कहने लगती है कि शावे मैंने तुमसे कुछ कहना, तो शावे भी बड़े आराम से खड़ा हो जाता है कि तुमने मुझसे क्या कहना है। तो चैन बोल देती है कि मैं तुमसे इलादा नहीं होना चाहती, बल्कि हम दोबारा से एक साथ हो जाते हैं, मैं तुम्हें बहुत लाइक करती हूँ, बहुत बहुत ज्यादा लाइक करती हूँ। ये बात सुनने के बाद शावे कहता है कि अगर दोबारा से चैन जाए, ली जाए, जाओ जाए, कोई भी आ जाती है तो तुम क्या करोगी। तो वह कहने लगती है कि मैं किसी को भी तुम्हारे पास नहीं आने दूंगी। अब शावे उसकी ये बात सुनने के बाद चैन मिलान को किस कर लेता है। अब ये एक बार फिर से कपल बन चुके थे। और इधर शो में दिखाई जाती है जो सभी अपनी दोस्तों के लिए ड्रिंक्स लेकर आई थी, और इतने में चैन भी आ जाती है जो शावे की दी हुई ड्रिंक्स को लेकर आती है। इन दोनों को खुश देखने के बाद वो पूछने लगती है कि क्या तुम दोनों का पैचअप वगैरह हो गया। तो वह कहने लगती है कि हाँ। तो रूथ उन्हें बताने लगती है कि फैंग और यावे दोनों एक साथ हो गए हैं। ये बात सुनकर चैन कहने लगती है कि अच्छी बात है ना, वो दोनों एक साथ हो गए, तुम्हारी भी उस घटिया इंसान से जान छूट गई, हम इस बात पर सेलिब्रेशन कर देंगे कहकर अब सभी दोस्तें साथ में पार्टी करने लगती हैं। इतने में एक जाओ को भी कॉल आती है, जिसकी कॉल से पता लगता है कि वो प्रूव हो गई है इंग्लैंड जाने के लिए। ये बात वो अपनी दोस्तों को भी बताती तो उसकी दोस्त सैड हो जाती है कि क्या तुम अब जल्दी चली जाओगी। तो वो कहने लगती है कि हाँ अब मैं जल्दी चली जाऊंगी। तो जाओ कहने लगती है कि मैं कुछ टाइम के लिए बाहर जा रही हूँ। वो सभी साथ में कहते हैं कि हम भी तुम्हारे साथ चलते, जबकि जाओ कहते हैं कि मैं थोड़ा टाइम के लिए अकेला रहना चाहती हूँ। ये बात सुनकर वो उसे जाने तो देती है, पर ऊपर से जाओ को देख रहे होते हैं जो काफी परेशान नजर आ रही थी। तो वो सोचने लगती कि जाओ के जाने से पहले हमें उसके लिए कुछ करना चाहिए और साथ में उसे सपोर्ट भी करना चाहिए। अब जाओ भी ये बात अपनी माम को कॉल करके बताती है। उसकी माम तो खुश हो जाती है, कहने लगती है कि तुम भी हमें बाहर बुला लेना और वहीं पर एक अच्छे से लड़के को ढूंढना जिसके साथ तुम शादी करवा लेना और वहीं पर सेटल हो जाना, ताकि तुम्हारा भाई भी वहाँ पर आ पाए और वो भी अच्छे से पढ़ाई कर सके। तुम्हें पता ना तुम्हारा भाई कैसा है। अब उसकी माम तो बस उसके भाई की बातें किए जा रही होती है। जाओ तंग आकर अपनी माम से कहने लगती कि भाई की बातें करना बंद करें, बल्कि आप मुझे ये बताएं कि आपके हस्बैंड अगर जाओजी ना होते तो क्या मुझे पैदा करती। ये बात सुनने के बाद उसकी माम भी कुछ चुप हो जाती है। तो जाओ कहती कि आपके पास अगर कोई बात नहीं है तो मैं कॉल बंद कर रही हूँ। ये कहकर कॉल कट कर देती है। और नेक्स्ट डे हमें डॉम में दिखाया जाता है कि फैंग की मॉम रोथ के पास आती है और रोथ से कहती है कि मैंने तुमसे कुछ बात करनी, क्या तुम मेरे साथ बाहर आ सकती हो। अब रोथ तो ये बात सुनने के बाद अपनी दोस्तों की तरफ देखने लगती है कि क्या मुझे बाहर जाना चाहिए, जबकि वो तो उसे मना करने लगती है कि तुम्हें बाहर नहीं जाना चाहिए, पर वो तो अपनी दोस्तों की बात को भी नहीं सुनती बल्कि फैंग की मॉम के साथ बाहर चली जाती है। अब जब बात करने के बाद वापस आती है तो सभी दोस्त देख रही होते हैं कि ये क्या कर रही है, क्योंकि वो अपना सामान वगैरह पैक कर रही होती है कि मैं यहाँ से जा रही हूँ। उसके दोस्तों के पूछने में पता लगता है कि वो यहाँ से इसलिए जा रही है क्योंकि फैंग की मॉम चाहती है कि वो यहीं पर उनके घर पर जाकर रहे। पर बाकी दोस्त कहने लगते हैं कि क्या तुमने इसके बारे में कंफर्म सोच लिया है और उन्होंने ऐसा तुम्हें क्या बोला। तो वो पूरी बात बताने लगते हैं कि जब मुझे फैंग की मॉम बाहर लेकर गई तो उन्होंने मुझे बताया कि फैंग की मेंटल कंडीशन ठीक नहीं है और मैंने तुम्हारे साथ भी ठीक नहीं किया, इसलिए मुझे तुमसे हेल्प नहीं मांगनी चाहिए, जबकि मैं बेशर्मों की तरह फिर भी तुमसे हेल्प मांगने के लिए आ गई हूँ। और ये भी बताती कि फैंग और यावे का ब्रेकअप हो गया है क्योंकि तुम्हारे छोड़ने के बाद वो दोनों साथ में हो गए। उन दोनों ने तीन महीने साथ में गुजारे, पर वो दोनों एक दूसरे से ठीक से बात नहीं करते थे क्योंकि यावे उसे घर के काम करवाती थी जबकि उसे कुछ भी करना नहीं आता था। पर तीन महीनों से वो चुपचाप उसके कहने पर बस किए जा रहा था। पर एक दिन तो वो बोल देता है कि एक तो मॉम मेरी कपड़े धोती, तो वो कहने लगती है कि एहसान नहीं करती और तुम भी एहसान नहीं करते खाना वगैरह बनाकर। तो वो कहता है कि अगर रोत होती ना उसने मुझसे कभी भी ऐसे काम नहीं करवाने। तो वो भी कहने लगती है कि ठीक है उसी को जाकर ढूंढ लो, अब मुझे नहीं तुम्हारे साथ रहना। ये कहकर उसके साथ ब्रेकअप कर लेते हैं और फैंग भी अपना काम करना दोबारा से स्टार्ट हो जाता है। तो वो कहने लगती है कि मैंने इस घर से नहीं जाना बल्कि तुम जाओगे क्योंकि मैं इस घर का रेंट देती हूँ। और साथ में उसकी माम ने ये भी बताया था कि जब वो उसके घर से सीढ़ियाँ उतर रहा था तभी वो उसकी सीढ़ियों से गिर गया था, जिसकी वजह से उसका लैपटॉप भी खराब हो गया और साथ ही साथ उसके हाथ पर भी चोट आ गई। और पता लगता है कि उसके लैपटॉप में जो भी उसने अपना काम किया था वो सारा काम उसका डिलीट हो गया है। यही बात उसने अपने सर पर सवार कर ली थी, इसी वजह से वो किसी से बात नहीं करता। यहाँ तक कि उसके डैड से भी उसकी लड़ाई हो गई थी क्योंकि उसके डैड कहते थे कि तुम अच्छे ग्रेड्स नहीं लेकर आए, और ये भी बात कह देते हैं कि पहले तुमने एक लड़की रोत को छोड़ा, उसके बाद तुमने दूसरी लड़की को छोड़ा, तुम बिल्कुल भी लॉयल नहीं हो। अब रोत का नाम सुनते ही वो अपने डैड के मुंह पर एक लगाता है, जिसकी वजह से सभी स्टूडेंट्स उसको पकड़ लेते हैं और कॉलेज से भी बाहर निकाल दिया गया। तब से वो घर पर बैठा पर वो किसी से कोई भी बात नहीं करता, पर हर बात में तुम्हारा नाम जरूर लेता है, इसलिए मैंने सोचा कि तुम मेरे साथ आ जाओ। अब ये बात सुनने के बाद उसकी दोस्तें कहने लगते हैं कि अगर ऐसी बात है तो तुमने अगर इस बारे में कुछ सोचा है तो तुम वही करो। तो वो कहने लगते कि बस मैं उसको हेल्थी देखना चाहती हूँ जैसे वो पहले हुआ करता था, इसलिए बस उसकी थोड़ी सी हेल्प करने के लिए जा रही हूँ। अब तैयारी और पैकिंग वगैरह करके जैसी वो वहाँ से सबको एक एक चीज देने के बाद जाने लगते हैं तो वहाँ पर चैन आ जाते। चैन उसके लिए गिफ्ट लेकर आई थी, यहाँ तक कि अपनी बाकी रूममेट्स के लिए भी उसने उन सबके लिए एक एक ड्राइंग बनाई थी जिसे वो देने लगती है। सभी अपनी अपनी पिक को देखकर इतना खुश हो रही होती कि तुमने कितनी अच्छी बनाई। तो चैन कहती कि मैं तुम लोगों को इसका फिगर बनाकर देना चाहती थी पर इतना टाइम नहीं था और यहाँ से तुमने भी चले जाना था। मैंने सोचा कि तुम हमें भूल ना जाओ, इसीलिए मैंने तुम्हें ये बना कर दी ताकि तुम जब भी हमें भूलना चाहो तुम इस ड्राइंग को देखकर हमें याद कर लो। अब वो डिसाइड करती है कि हम साथ में घूमने के लिए जाएंगे, इसीलिए वो साथ में इतनी जगहों पर घूमने के लिए जाते हैं, साथ में काफी ज्यादा गेम्स खेलते हैं और टॉयज वगैरह जीती हैं। जाओ की सबसे ज्यादा टॉयज थे, उसे देखकर चैन कहने लगती है कि तुम तो इतना लोगों के साथ मिलती जुलती भी नहीं हो, तो तुम्हारे पास इतने ज्यादा टॉयज कैसे आ गए? तो वो कहने लगते हैं कि ऐसी बात नहीं है, बल्कि आईक्यू की बात है। अब आईक्यू की बात सुनकर सभी हंसने लगते हैं तो चैन भी अपनी बेइज्जती पर हंसने लगती है। ये इस तरह पागलों की तरह हंस रही होती है कि सभी लोग इनको देखने लगते हैं। ये देखकर चैन कहने लगती है कि ये लोग हमें पागल ना समझे। शुमियो कहने लगते हैं कि अगर हम खुश है तो वो लोग अगर पागल समझते हैं तो उन लोगों को भी खुश रहने दो। अब रोज जो फाइनली फैंग के घर पर आ गई थी, उसकी मामा अच्छे से उसे अंदर लेकर आती है और उसके सामने फैंग का डोर नॉक करती है, पर फैंग तो अपनी मॉम के लिए दरवाजा नहीं खोल रहा होता, बल्कि कहने लगता है कि आप यहाँ से चली जाएं। अब रोज उसकी मॉम को कहने लगती है कि आप जाएं, मैं इससे बात करती हूँ। जैसे ही रोज फैंग को बुलाती है कि मैं आई हूँ, ये सुनते फैंग डोर ओपन करके जल्दी से रोज के गले लग जाता है। और दूसरी तरफ हमें जाओ दिखाई जाती है जो हैरिस के सभी दोस्तों के साथ बैठकर डिनर कर रही होती है। वो लोग इसकी यूनिवर्सिटी के बारे में पूछे होते ये बता रही होती है। ये उन लोगों के सामने काफी स्मार्ट थी, इसीलिए वो पूछने लगते हैं कि तुमने बोला कि तुम हानहाई यूनिवर्सिटी में पढ़ती हो, तो वो कहती है कि हाँ ये चाइना की टॉप यूनिवर्सिटी है। वो कहते हैं कि कैसे टॉप हो सकती है, इतनी अच्छी यूनिवर्सिटी नहीं है, यहाँ पर पढ़ने के बाद कोई भी फायदा नहीं है, कोई भी स्कोप नहीं है। अच्छी यूनिवर्सिटीज तो वो होती है जैसे कि हार्वर्ड है। वो कहते हैं कि वो तुम्हारी कंट्री में होगी, पर यहाँ की यही अच्छी यूनिवर्सिटी और बहुत अच्छी है। जबकि वो तो इस बात को नहीं मारे होते। हैरिस जो के हाथ के ऊपर हाथ रख के कहने लगता है कि तुम मेरे साथ चलो, वहाँ पर तुम्हें जो भी बेबी करना होगा तुम करना, मैं तुम्हारा सारा खर्चा उठाने के लिए तैयार हूँ। उसकी ये सब बातें सुनकर जो कहने लगती है कि मैं अपने आप पर खड़ा होना चाहती हूँ, ना कि किसी और के सहारे। ये बात सुनकर तो वो सभी चुप हो जाते हैं और रोत दिखाई जाती है जो फैंग और उसकी माम के साथ बैठकर खाना खाने लगते हैं। तो फैंग तो बस रोत को ही खाना डाल डाल कर दे रहा होता है। ये देखकर उसकी माम चुप होकर बैठी होती है, जबकि रोत फैंग की माम को ऐसे देखकर उन्हें सूप डाल कर देती है कि ये आपके लिए। वो भी रोत की इस बात से काफी खुश हो जाती है। और जो की माम दिखाई जाती है जिन्हें अपनी बात का एहसास हो चुका था, इसलिए वो जो को कॉल करते हुए कहने लगती कि मुझे पता है कि मैंने तुम्हारे साथ अच्छा ट्रीट नहीं किया, तुम्हारे भाई के साथ ज्यादा अच्छे थे, पर इस तरह तुम बाहर जा रहे हो ये भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि तुम कभी भी शायद नजर ना आओ, और अगर वहाँ पर तुम्हारे साथ कुछ भी होता तो तुम हमें बताना, मैं तुम्हारे साथ हमेशा हूँ। अपनी माँ को कभी ना भूलना कि वो तुम्हारे पीछे हैं। जो अपनी माँ की बातें सुनने के बाद जब कॉल कट करती है तो जो की माँ भी परेशान बैठी होती है। देखकर उनके हस्बैंड उनके पास आते हैं और पूछने लगती कि क्या हुआ, तो वो बताते हैं कि जो यहाँ से इतना दूर जा रही है और शायद वो हमें कभी मिले भी ना। वो जैसे कहते थे कि तुम्हें परेशान होने की क्या जरूरत है, तो वो कहती कि वो मेरी बेटी है, मैं उसके लिए क्यों ना परेशान हूँ। ये बात सुनकर वो चुप हो जाते हैं और पैसे देने लगते हैं कि ये रोत को भेज देना उसके लिए है। तो वो पूछने लगते हैं कि ये तुम्हारे पास पैसे कहाँ से आए, तो वो कहता है कि इस बात की फिक्र नहीं करो, पैसे उसे भेज देना। ये बात कहकर वो वहाँ से चले जाते हैं। और हमें शावे दिखाया जाता है जो एक मीटिंग कर रहा होता है और अपने वर्कर्स को बहुत ही ज्यादा टफ टाइम दे रहा होता है। इसी वजह से तीन लोग तो उसके सामने रिजाइन देकर वहाँ से चले जाते हैं, जबकि शावे तो रोकता भी नहीं और मैनेजर रोकने की ट्राई भी करता है, पर वो लोग कहाँ रुकने वाले थे। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।